नमस्कार, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सत्यम। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। दोनों सदनों में बिना चर्चा के कृषि कानून वापसी बिल पास। हिंदुत्ववादी संगठनों के दबाव में मुनव्वर फ़ारूक़ी के दो महीने में बारह शोज रद्द। दिल्ली के द्वारका में बने चर्च पर हमला, बजरंग दल पर आरोप। और आखिरी में बात करेंगे कोरोना अपडेट की, जिसमें देश में 24 घंटों में 8000 से ज्यादा नए मामले। सबसे पहले बात करते हैं कृषि कानूनों की। आज संसद के शीतकालीन सत्र के पहले ही दिन तीनों विवादित कृषि कानून की वापसी हो गई। कृषि कानून निरस्त करने के बिल को Lok Sabha और Rajya Sabha दोनों सदनों में बिना किसी बहस के या चर्चा के पास कर दिया गया। हालाँकि इससे पहले संसद परिसर में ही मीडिया के सामने प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने सदन में चर्चा को देश हित में बताया था। विपक्ष ने हालाँकि वापसी बिलों का समर्थन जरूर किया है, लेकिन इस पर उसकी चर्चा की मांग नहीं मानी गई। बता दें कि एक साल के ऐतिहासिक किसान आंदोलन के आगे झुकते हुए पीएम Modi ने 19 नवंबर को कृषि कानूनों की वापसी का ऐलान किया था। भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rakesh Tikait ने इस मौके पर कहा कि ये शहीदों को, जो 700 से ज्यादा शहीद किसान हुए हैं, उनको श्रद्धांजलि दी गई है। देश भर के किसान संगठन कानून वापसी को पहली जीत के रूप में जरूर देख रहे हैं, लेकिन इसके बाद किसान एमएसपी और इलेक्ट्रिसिटी बिल से जुड़ी मांगों को लेकर भी अपना आंदोलन जारी रखे हुए हैं। इसी तर्ज पर 28 नवंबर रविवार को मुंबई में एक बड़ी महापंचायत हुई, जिसमें किसानों ने एमएसपी की मांग तेज की। देखिए NewsClick की ये ग्राउंड रिपोर्ट।
अभी जो Modi सरकार ने जो तीन कानून रद्द करने की घोषणा की है, उसके उसकी जो जीत है वो सेलिब्रेट करने के लिए एक तरीके से इतनी बड़ी तादाद में लोग आज़ाद मैदान में पहुँचे हैं। और ये लोगों का उत्साह ये दिखाता है कि बिल्कुल दिल्ली की जो आ, आ, किसान आंदोलन है उसकी जो जनता है उनको ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रेरणा और उत्साह से भर दें।
हमारे नज़रिया से ये आंदोलन पूरा नहीं हुआ। Modi को झुकना पड़ा, Modi सरकार को झुकना पड़ा, तीन कानून वापस लेने पड़े, कृषि कानून। ये बहुत बड़ी जीत है पूरे भारत के किसानों की और मजदूरों की और पूरी जनता की। लेकिन कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल अभी भी बाकी है। उसके अंदर एमएसपी वाला कानून हमारे किसानों को ले, ले करना चाहिए। ये बहुत ही बुनियादी मांग है पूरे देश के किसानों की और अर्थात महाराष्ट्र के किसानों की भी। उसके बाद ये जो बिजली बिल है, जिसकी वजह से आज बहुत बड़े पैमाने पर न सिर्फ किसानों का लेकिन जनता की बिजली के दर और उनके बिल ज़बरदस्त बढ़ेंगे, इसको वापस लेना चाहिए। लखीमपुर खीरी का ये जो हत्यारा है अजय मिश्रा टेनी, उसको मंत्रिमंडल से बर्खास्त करके उसको गिरफ्तार करना चाहिए खून के और षड्यंत्र के आरोप पर। उसके साथ में हमारे ये मजदूरों की भी पंचायत है, इसलिए ये चार जो लेबर कोड है उनको भी वापस लेना चाहिए। पूरे देश को बेच डालने का ये जो Modi और शाह सरकार का रवैया है और इसको बंद कराना चाहिए। निजीकरण का जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो एक बात है। डीजल, पेट्रोल और गैस के दाम आधे करने चाहिए, क्योंकि यही लोग टैक्स में से इतना सब खाते हैं, तो ये सब करना चाहिए। ये हमारी मांग अभी भी बाकी है, इसके लिए संघर्ष जारी रहेगा।
वो चुटकुला जो मैंने आज तक नहीं सुनाया, उसके लिए मुझे जेल में डालने से लेकर मेरे वो शोज कैंसिल करने तक जिनमें कुछ भी गलत नहीं था, ये अन्याय है। ये लिखा है स्टैंड अप कॉमेडियन मुनव्वर फ़ारूकी ने। तब जबकि पिछले दो महीनों में हिंदुत्ववादी संगठनों से मिली धमकियों के दबाव में उनके 12 शोज कैंसिल हो गए हैं। मुनव्वर फ़ारूकी का 28 नवंबर को बेंगलुरु में शो होने वाला था, मगर बेंगलोर पुलिस ने आयोजकों को लिखा कि ये शो कैंसिल कर दिया जाए। इससे पहले एक हिंदुत्ववादी संगठन हिंदू जन जागृति समिति ने पुलिस को एक ज्ञापन दिया था जिसमें शो कैंसिल करने की बात कही गई थी। मुनव्वर का ये शो डोंगरी टू नोवेयर अशोकनगर के गुड शेफर्ड ऑडिटोरियम में होने वाला था। अशोकनगर पुलिस थाने के इंस्पेक्टर ने कर्टेन कॉल इवेंट्स के विशेष धुरिया को पत्र में लिखा है कि हमें पता चला है कि मुनव्वर फ़ारूकी एक विवादित हस्ती हैं, जिन्होंने दूसरे धर्मों के देवी देवताओं के बारे में विवादित टिप्पणियां की हैं। कई राज्यों में उनके कॉमेडी शोज कैंसिल किए गए हैं और मध्य प्रदेश के इंदौर में उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज किया गया है। पुलिस ने बात की है इंदौर की। इंदौर में एक जनवरी को मुनव्वर का शो शुरू करने से पहले ही उनको गिरफ्तार कर लिया गया था, जिसके बाद वे एक महीना सात दिन तक जेल में रहे थे और जब कोर्ट ने उन्हें रिहा किया तब कहा था कि इनके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला है। सबूत नहीं मिला था क्योंकि कोई जोक सुनाया ही नहीं गया था। इंदौर में शिकायत की थी बीजेपी सांसद के बेटे एकलव्य सिंह गौड़ ने। तब से लेकर अब बेंगलोर तक मुंबई, गोवा जैसी जगहों पर मुनव्वर के शोज कैंसिल हुए हैं। हर जगह वजह बस एक ही है कि दक्षिणपंथी संगठन धमकी दे देते हैं कि शो किया गया तो वेन्यू पर और दर्शकों पर हमला कर देंगे। मुनव्वर ने अपने पोस्ट के अंत में लिखा है कि यह उनका अंत है। और इसके बाद हम बात करते हैं दक्षिणपंथी हिंदुत्ववादी संगठनों द्वारा किए गए एक और हमले की। देश की राजधानी के द्वारका इलाके में एक नया चर्च बना। मटियाला में खुले इस चर्च पर रविवार को प्रेयर के दौरान कुछ लोगों ने हमला कर दिया। आरोप है कि ये लोग बजरंग दल से जुड़े हैं, जिनका कहना था कि यहाँ जबरन धर्मांतरण किया जा रहा है। पुलिस ने हमला करने वालों के खिलाफ धारा दो सौ अड़सठ यानी सार्वजनिक स्थल पर हंगामा करने के तहत मामला दर्ज किया है और साथ ही चर्च के लोगों पर भी धारा 188 के तहत डीडीएमए की कोविड गाइडलाइंस ना मानने के आरोप में मामला दर्ज कर लिया है। आपको यह भी बता दें कि डीडीएमए ने पहले ही अनुमति दी हुई थी, मगर पुलिस ने यह कहा कि जिस जगह पर प्रेयर हो रही थी वहां की अनुमति नहीं थी।
देश में मुसलमानों के साथ साथ ईसाइयों पर भी लगातार हमले बढ़ते जा रहे हैं। सिर्फ 2021 में ही ईसाइयों या चर्चों पर 300 से ज्यादा हमले किए जा चुके हैं। जबरन धर्मांतरण के आरोप लगाते हुए देश की अलग-अलग जगहों पर हिंदुत्ववादी संगठनों ने चर्चों पर या ईसाइयों पर हमले किए हैं। आज ही कर्नाटक के बेलगावी से भी खबर आई है कि पुलिस ने ईसाई समुदाय के लोगों से चर्च में पूजा ना करने को कहा है और वजह वही है कि उन्हें डर है कि हिंदुत्ववादी संगठन हमला कर देंगे। और अंत में बात करते हैं कोरोना वायरस की। कोविड 19 का नया वेरिएंट Omnicorn अब दक्षिण अफ्रीका से निकलकर 13 देशों तक पहुंच गया है। इन देशों में UK, Germany, Australia, Canada, Israel भी शामिल हैं। भारत में अभी तक इस वेरिएंट का कोई भी मामला सामने नहीं आया है, मगर एयरपोर्ट एयरपोर्ट पर बाहर से आए हर व्यक्ति की कोविड टेस्टिंग भी मैंडेटरी कर दी गई है। WHO ने बताया है कि ये नया वेरिएंट डेल्टा वेरिएंट से भी ज्यादा खतरनाक है और ये उसके मुकाबले ज्यादा तेजी से फैलता है। वहीं भारत के कोविड मामलों की बात करें तो पिछले 24 घंटों में 8000 से ज्यादा नए मामले सामने आ चुके हैं और 236 मरीजों की मौत हुई है। अब देश में एक्टिव मामले 1,03,000 के करीब हैं। अब तक कोविड वैक्सीन की लगभग 122 करोड़ 41 लाख डोज दी जा चुकी हैं और पिछले 24 घंटों में 40 लाख से ज्यादा डोज कोविड वैक्सीन की दी गई हैं। न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आज बस इतना ही। हमारी अन्य खबरों को देखने के लिए आप हमारी वेबसाइट NewsClick डॉट इन पर जाइए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमको फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर फॉलो कीजिए। देखने के लिए शुक्रिया।